Hello students, a very good morning. I am your teacher from Sanskriti Gurukulam School. How are you students? I hope you all are fine. Today I am going to take up subject Hindi. Hindi व्याकरण में आज हमारा टॉपिक है वाक्य विचार, जिसको हम बोलते हैं सिंटैक्स। पाठ बारह, वाक्य विचार सिंटैक्स। तो बेटा आज मैं आपको बताती हूँ कि सिंटैक्स मतलब वाक्य विचार क्या होते हैं, हम इसका कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। पिछली कक्षा में मैं आपको समझा चुकी थी वाक्य विचार क्या होते हैं, लेकिन इस बार इसमें थोड़ा सा बढ़कर दिया है और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दी है, तो मैं आपको वो सब समझाऊंगी। ओके स्टूडेंट, सो स्टार्ट करते हैं। रीड करेंगे आप मेरे साथ साथ। शब्दों का अपना अर्थ होता है, लेकिन इनको बिना किसी क्रम के अलग अलग बोलने से वक्ता का पूरा अभिप्राय स्पष्ट नहीं हो सकता। इसमें यह बोला गया है कि शब्दों के भी अपने कोई एक अर्थ होते हैं, अगर हम उनको उल्टा सीधा लिख देंगे तो उनको हमें समझ में नहीं आएंगे। तो जैसे कि चढ़ चढ़ है मैं, लोग बस में, इसमें यह समझ नहीं आता कि क्या कहा जा रहा है। इन्हें इस प्रकार होना चाहिए, लोग बस में चढ़ रहे हैं। इस प्रकार किसी बात को विचारपूर्ण रूप से प्रकट करने वाले सार्थक को व्यवस्थित और क्रमबद्ध समूह को वाक्य कहते हैं। या आपने पिछली कक्षा में पढ़ा होगा, शब्दों के सार्थक समूह को हम वाक्य कहते हैं। ओके, वाक्य के कितने अंग होते हैं? वाक्य के दो अंग होते हैं, एक होता है उद्देश्य, दूसरा होता है विधेय। एक सब्जेक्ट, दूसरा प्रेडिकेट। इंग्लिश में होता है सब्जेक्ट प्रेडिकेट। ठीक है, तो वाक्य के जिसके बारे में कुछ कहा जाए वह उद्देश्य होता है, और उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाए वह विधेय होता है। ठीक है, आगे समझ में, वाक्य में हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो उद्देश्य है, और जिस इंसान के बारे में हम जो बात की काम की कह रहे हैं वो हमारा विधेय होता है। ओके, उपयुक्त वाक्य में लोग उद्देश्य के बारे में कहा जा रहा है कि वे बस में चढ़ रहे हैं। अब आता है वाक्यों का वर्गीकरण। वाक्यों के वर्गीकरण दो आधारों पर किया जाता है। वाक्यों का वर्गीकरण भी दो आधार पर है, एक है रचना के आधार पर, दूसरा है अर्थ के आधार पर। सबसे पहले हम जानेंगे रचना के आधार पर वाक्य के कितने प्रकार होते हैं। रचना के आधार पर वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और एक होता है I think so मिश्र वाक्य। हाँ देखो मिश्र वाक्य। सबसे पहले हम जानेंगे सरल वाक्य होता क्या है। जिस वाक्य में एक उद्देश्य और एक विधेय हो वह सरल वाक्य होता है। जैसे लड़के क्रिकेट खेल रहे हैं। ठीक है, आया समझ में सरल वाक्य कैसा होता है। अब है हमारा संयुक्त वाक्य। समान स्तर के दो या दो से अधिक सरल वाक्य जुड़ने पर संयुक्त वाक्य बन जाता है। जैसे प्रातःकाल हुआ और चिड़िया उड़ गई, मैंने खाना खाया और मैं घूमने चला गया। इस तरीके से दो वाक्य एक साथ बन गए तो वो दो या दो से अधिक सरल वाक्य क्या होते हैं, संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। और सरल वाक्य जो जिसमें एक उद्देश्य और एक विधेय ही होता है। नेक्स्ट पेज, हमारा विधेय मिश्र वाक्य क्या होता है।
मिश्र वाक्य में एक मुख्य उपवाक्य एवं एक या एक से अधिक गौण या आश्रित उपवाक्य होते हैं। जैसे अध्यापिका ने बताया कि कल छुट्टी रहेगी, ठीक है, ऐसे मैंने बताया, मैंने कल यह जाना कि ऐसा होगा। मतलब कोई चीज़ इमेज, मतलब मिश्र वाक्य में एक मुख्य उपवाक्य से एक और एक गौण एक आश्रित उपवाक्य होता है, ठीक है। संयुक्त वाक्य, सरल वाक्य और मिश्र वाक्य आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है हमारे अर्थ के आधार पर वाक्य आठ प्रकार के होते हैं। अर्थ के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं बेटा? आठ प्रकार के। पहला विधानवाचक, दूसरा प्रश्नवाचक, तीसरा आज्ञावाचक, चौथा निषेधवाचक, पांचवा इच्छावाचक, छठवां संदेहवाचक, सातवां संकेतवाचक और आठवां विस्मयादिबोधक वाचक। आइए हम सबसे पहले जानेंगे कि विधानवाचक वाक्य क्या होते हैं। इन वाक्यों में किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थिति के बारे में समान जानकारी होती है, उसे हम विधानवाचक, जैसे सूर्य पूर्व दिशा से उगता है। सेकंड है हाथी जंगल में रहता है। ऐसे ही ये सब किसमें आ जाते हैं? विधानवाचक वाक्य में। और भी बहुत से उदाहरण हैं कि जंगल का राजा शेर है, तो इसमें क्या बताया गया? व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थिति के बारे में समान जानकारी मिल गई है। सेकंड है हमारा प्रश्नवाचक वाक्य। इन वाक्यों में प्रश्न संबंध जानकारी मिलती है, जैसे क्या तुम्हारे पास साइकिल है, क्या तुम घूमने जाओगे, गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है, ये सब किसमें आ गया? प्रश्नवाचक वाक्य में। थर्ड है हमारा आज्ञावाचक वाक्य, मतलब हम किसी को आज्ञा दे रहे हैं। इन वाक्यों में काम करने या आदेश या निर्देश दिया जाता है, जैसे किसी इंसान को हम आदेश दे रहे हैं कि नहीं तुम्हें ऐसा काम करना है और निर्देश, वो किसमें आ जाता है? आज्ञावाचक में। तो जैसे तुम जाकर पढ़ाई करो, तो ये किसमें आ गया? हमने उसको आज्ञा दी, उसने वो काम करना पड़ेगा। एक गिलास दूध पियो या फिर एक गिलास दूध लाओ, ये किसी को आज्ञा दी है तो ये आज्ञावाचक। अब है हमारा निषेधवाचक वाक्य। इन वाक्यों में काम के होने ना होने वाले ना कर पाने का पता चलता है, जैसे कि मैं यह चित्र नहीं बना सकती, तो निगेटिव सेंटेंस होते हैं ना, ऐसे ही ये होता है, न, मतलब जिसमें नहीं लगा होता है वो निषेधवाचक होते हैं। मैंने आज होमवर्क नहीं किया, तो ये किसमें आ गया? निषेधवाचक में। इच्छावाचक, इन वाक्यों में वक्ता की शुभकामना, आशीर्वाद आदि का पता चलता है, जैसे तुम्हारी यात्रा मंगल हो, तुम सदा खुश रहो, आशीर्वाद है तुम्हें, ईश्वर तुम्हें दीर्घायु दे, ये सब किसमें आ जाता है? इच्छावाचक वाक्य में। ओके स्टूडेंट, अब है हमारा संदेहवाचक वाक्य। इन वाक्यों में किसी कार्य के होने के बारे में संदेह में प्रकट करता है, वह मतलब किया जाता है, वह संदेहवाचक वाक्य कहलाता है। शायद कल मैं विद्यालय ना आऊँ, माता जी शायद कल सुबह तक आ जाए। मतलब इसमें हम संदेह, मतलब कंफर्म भी नहीं है और कंफर्म भी है, मतलब सिमिलर सिमिलर है। उसके बाद है संकेतवाचक। ये वाक्य कार्य की सफलता असफलता की ओर संकेत करते हैं, जैसे यदि तुम परिश्रम करते तो अवश्य सफल हो जाते, यदि खाना नहीं खाओगे तो तुम्हारी सेहत कैसे बनेगी। इस तरीके से संकेतवाचक। लास्ट है हमारा विस्मयादिबोधक वाक्य। इनमें आश्चर्य, दुख, सुखी आदि के भाव व्यक्त होते हैं, जैसे अरे तुम तो कक्षा में प्रथम आ गए, वाह भारत ने क्या शानदार जीत पाई है। ऐसे ही बहुत सारे मैंने आपको उदाहरण दिए हुए हैं। अब आपको पता चल गया अर्थ के आधार पर रचना के आधार पर वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। और अर्थ के आधार पर वाक्य आठ प्रकार के होते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये आठ प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, किसके आधार पर कितने क्वेश्चंस कितने प्रकार के होते हैं। विधानवाचक वाक्य, प्रश्नवाचक, आज्ञावाचक, निषेधवाचक, इच्छावाचक, संदेहवाचक, संकेतवाचक और विस्मयादिवाचक। आपको सारे वाक्य समझ में आ गए होंगे। अब हम इसको जानकर अब हम इसकी एक्सरसाइज फिल करेंगे तो आपको और अच्छे से जानना आ जाएगा और आप खुद कर लेंगे। ओके, तो अब कुछ करने की बारी, मतलब अब हम एक्सरसाइज फिल करेंगे, मतलब अभ्यास कार्य करेंगे। पहला है मेरा भाई पुस्तक पढ़ रहा है। इस वाक्य में उद्देश्य क्या है? मेरा भाई, क्योंकि पुस्तक पढ़ रहा है वो तो वो काम कर रहा है, लेकिन वो कौन है? मेरा भाई। तो इसका आंसर होगा मेरा भाई। सेकंड है हमारा, आप इस विषय में सोचिए और मुझे बताइए किस प्रकार का है संयुक्त। इसमें उसने दो वाक्य बनाए, ये आप इस विषय में सोचिए और मुझे बताइए, तो मैं संयुक्त वाक्य में हो गया। अर्थ के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? मैंने आपको बताया था बेटा, अर्थ के आधार पर वाक्य आठ प्रकार के होते हैं। ईश्वर तुम्हें दीर्घायु दे, ये किस प्रकार का वाक्य है? इच्छावाचक। अब है नीचे लिखे वाक्य में उद्देश्य विधेय अलग कर करके लिखो। देखो जो मैंने कॉलम बनाया है, हाफ कॉलम, मेरे काले कुत्ते, तो किसमें आ गया उद्देश्य में, जो मैंने अंडरलाइन नहीं की है वो है हमारा विधेय। तो ने चोर का पीछा किया, ऐसे विधेय लिख लिया। विभा, विभा किसमें आ गई? उद्देश्य में। कल स्कूल नहीं जाएगी, तो विधेय में। एक छोटा बच्चा, वो आ गया उद्देश्य में। गुब्बारे उड़ा रहा था, विधेय में। तुम थोड़ी देर बाद बाहर बैठो, तो तुम किसमें आ गए? उद्देश्य में, और थोड़ी देर बाहर बैठो विधेय में। वह तोता, वह तोता किसमें आ जाएगा? उद्देश्य में, पेड़ पर बैठा है विधेय में। ठीक है, आगे समझ में। रचना के आधार पर वाक्यों के भेद लिखिए। अब्दुल कलाम बच्चों से बहुत प्रेम करते हैं, ये तो एक सरल वाक्य है। मैं घर जाऊंगा और पढ़ाई करूंगा, ये संयुक्त वाक्य है। मेरी वह कमीज कहाँ है जो नीले रंग की थी, इसमें भी संयुक्त वाक्य है। माँ ने मुझसे पूछा कि घर कब लौटोगे, ये क्या हो गया? मिश्र वाक्य हो गया। ओके, अब अर्थ के आधार पर निम्नलिखित वाक्यों के भेद। माली आज काम नहीं करेगा, निषेधवाचक। मैंने बताया जहाँ नहीं लगा होता वह निषेधवाचक लगता है। यदि आप पढ़ते तो उत्तीर्ण हो जाते, यह संकेतवाचक में। क्या आप नहा चुके हैं? प्रश्नवाचक। निकिता पुस्तक पढ़ रही है, विधानवाचक। तुम बाजार जाओ, आज्ञावाचक। अरे तुम जीत गए, विस्मयादिबोधक वाक्य। फिफ्थ वाला क्वेश्चन है, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बट मैं आपको समझा देती हूँ, आपको नहीं करना है। इसमें निर्देश अनुसार बदलना है। जैसे इसको हमको सरल वाक्य में, निकिता गाना गा रही है और नाच भी रही है। ईशान ने घर में गृह कार्य, ईशान घर आया और गृह कार्य पूरा किया। धन आ जाता है तो अभिमान हो जाता है। यदि वर्षा होती तो फसल अच्छी होती। तुम्हारी विजय प्राप्त हो। वाह, मीनार बहुत ऊंची है। समझ आ गया? ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको मैंने कट किया, बट मैंने आपको समझा दिया है। Third second fourth, first second third fourth, ये चारों बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेज हैं। इनको अच्छे से रिवाइज भी कर लेना, लर्न भी कर लेना और अपनी बुक में अच्छे से फिल भी कर लेना। Okay student, so thank you so much. Stay home, stay safe. घर पर रहें, सुरक्षित रहें।